Hello everyone, welcome to the presentation concept. और आज हम कॉन्सेप्ट सीखेंगे किस तरीके से आप pyramid डायग्राम को क्रिएट कर सकते हैं Powerpoint के अंदर। ठीक है, तो बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे। Two D first two D pyramid create करेंगे, जो एग्जैक्ट मतलब तरीका है उसको क्रिएट करने का। और टू डी के बाद हम थ्री डी pyramid की तरफ जाएंगे, उसको समझेंगे कि थ्री डी को कैसे क्रिएट करना है। एंड then last में मैं एक बोनस टिप भी देना चाहूँगा आप लोगों को कि डायरेक्टली आप इस जो भी थ्री डी pyramid है अभी, इसको कोन शेप में यानी कोन डायग्राम में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, इस वीडियो के लास्ट में बताऊंगा मैं आपको। तो स्टार्ट करते हैं इस बेसिक वाले कोन से। अच्छा, जनरली लोग करते क्या हैं, जब pyramid बनाते हैं तो वो लोग या तो शेप्स में जाके सिंपल ट्रैपेजॉइड ले लेते हैं। मैं एक्चुअल में स्टार्टिंग कर रहा हूँ थोड़े से रॉन्ग वे से, जैसे लोग बनाते हैं, फिर इसको डुप्लीकेट किया, इसके ऊपर रखा, ठीक है, फिर इसको डुप्लीकेट किया, फिर इसको डुप्लीकेट किया, इस तरीके से। और उसके बाद में येलो एडिट पॉइंट से उसको छोटा बड़ा करके इस तरीके से इसको छोटा किया, इसके येलो एडिट पॉइंट को या यहाँ से छोटा किया, इस तरीके से, ये इस तरीके से क्रिएट करते हैं। ठीक है, ठीक है, बट इसे यूज़ नहीं करने वाले हम लोग, जो जनरली गलती करते हैं लोग, इस तरीके से आपको नहीं करना है। दूसरी मिस्टेक लोग क्या करते हैं, इसे क्रिएट करने के लिए सिंपल एक ट्रायंगल बना लिया। ठीक है, ट्रायंगल बनाने के बाद इंसर्ट शेप में जाके फिर रेक्टेंगल से कुछ विड्थ दे दी रेक्टेंगल की इस तरीके से, और उसको जस्ट इस तरीके से कहीं भी रैंडमली प्लेस कर दिया। उसके बाद सबको सिलेक्ट करके अलाइन वर्टिकल कर दिया, डिस्ट्रीब्यूट वर्टिकली कर दिया। देन वो लोग क्या करते हैं, कंट्रोल इसको यूनियन कर लेते हैं एक्चुअल में, इन सब शेप को सिलेक्ट करके शेप फॉर्मेट टूल में जाके मर्ज शेप में जाके यूनियन कर लेते हैं। यूनियन करने के बाद क्या करते हैं, इसको इसको सिलेक्ट करते हैं और वाली शेप को सिलेक्ट करते हैं, इसमें सब्ट्रैक्ट करते हैं। ठीक है, करके देखते हैं सब्ट्रैक्ट। अब इस ये आपका अचीव हो गया है टू डी pyramid आपने बना लिया है, कोई गलती नहीं है इसके अंदर। ठीक है, प्रॉब्लम कहाँ क्रिएट होती है, जब आपको इसमें कलर फिल करना होगा, ठीक है। एक ही कलर आएगा इसके अंदर। आप चाहते हैं कि एक एक अलग अलग हिस्से बने इसके, इस तरीके से नहीं होगा, ठीक है। तो अगर आप चाहते हो कि आप इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट कलर चूज़ कर सकें, तो ये इसमें अचीव नहीं किया जा सकता। दूसरी मिस्टेक ये है, लिमिटेशन है, मिस्टेक नहीं कहूँगा इसको मैं, लिमिटेशन कहूँगा, ठीक है। अब इसी तरीके को देखते हैं। इसको अगर, अगर आपको एक्चुअल में अगर ये क्रिएट ही करना है तो आप इसको यूनियन करके सब्ट्रैक्ट मत कीजिएगा, क्योंकि वो एक ही शेप बनता है, ठीक है। इसके लिए दूसरा ऑप्शन है मेरे पास, वो है मेरा फ्रैगमेंट का, ठीक है। सबको सिलेक्ट कर लूँगा मैं, shape format, merge shape, fragment. Fragment इस पर काम करेगा, ठीक है, ये सही तरीका है। फ्रैगमेंट मैंने लिया। अब आपको क्या करना पड़ेगा, एक एक करके इसको ना हटा के डिलीट करना पड़ेगा इसको, ठीक है। जैसे ये सिलेक्ट किया आपने, इसको डिलीट कर दिया, लेकिन ठीक है, इसको थोड़ा सा फास्ट करने के लिए मैं सबको सिलेक्ट कर रहा हूँ, बीच वाले पोर्शन को डीसिलेक्ट कर देता हूँ। ये मेरा डीसिलेक्ट हो गया। अब मैं डिलीट प्रेस कर दूंगा तो मेरा सारा हट जाएगा। ये सही तरीका है, क्योंकि हर शेप अब अलग है, इसमें आप कोई भी कलर फिल कर सकते हैं अपनी चॉइस का, ठीक है। ये, ये वर्क करेगा। ये पहला सही तरीका, अगर आप टू डी pyramid कुछ भी क्रिएट करना चाहते हैं टू डी pyramid को, तो ये फर्स्ट वे है, ठीक है। अच्छा, ये तो हो गया टू डी pyramid, जो मैंने ये वाला भी इसी तरीके से क्रिएट किया है। अब आते हैं मेन टॉपिक पे, वो है जो आपका, जो हमारा टॉपिक है थ्री डी pyramid वाला। थ्री डी वाले को कैसे क्रिएट करना है, अच्छा ठीक है। तो देखो, सबसे पहले इसे क्रिएट करने के लिए आपको बेसिक शेप लेनी पड़ेगी, जो हमारे पास है रेक्टेंगल की। इंसर्ट में जाएंगे, शेप्स में जाएंगे और रेक्टेंगल शेप मिलेगी आपको। इसको आपको लेना होगा शेप को, स्क्वायर बनाना है आपको, ठीक है। शिफ्ट प्रेस करके रखना कीबोर्ड से, स्क्वायर बनना चाहिए, रेक्टेंगल नहीं बनाना है, ठीक है। अकॉर्डिंग स्क्वायर बना लीजिए। इसको मैं डुप्लीकेट करूंगा और उसको मैं थोड़ा सा छोटा करूंगा, ठीक है। और मेक श्योर कि आप, ये देखिए गाइड्स मुझे अभी बता रही हैं कि मेरे मिडल में भी है और सेंट्रल में भी है, ठीक है, उसी के अंदर, राइट। फिर मैं कंट्रोल डी करूँगा दोबारा से और एक और क्रिएट करूँगा, ठीक है। और फिर से गाइड मुझे बता रही है मिडल में है और सेंटर में है, ठीक है। अगर आप ऐसे कर सकते तो बढ़िया है, अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते तो फिर आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा दोनों को और इस तरीके से फिर अलाइन में जाके आप सेंटर कीजिए उसको, अलाइन में जाके मिडल कीजिए, इस तरीके से, ठीक है। और मैं फिर से जाता हूँ, एक और मैं क्रिएट कर लेता हूँ छोटा रेक्टेंगल इस तरीके से।
राइट। थोड़ा सा जब आपने रेक्टेंगल, अब, अब इसमें क्या हुआ, स्क्वायर के अंदर एक स्क्वायर क्रिएट किया, फिर दो स्क्वायर क्रिएट किया, फिर तीसरा स्क्वायर क्रिएट किया, ठीक है। अब इन सबको आप ग्रुप कीजिए, कंट्रोल जी सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल जी। अब यहाँ पर शेप ऑप्शन के अंदर इस सेकंड वाला पेंटागन वाला इफेक्ट ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेंगे थ्री डी फॉर्मेट और थ्री डी रोटेशन, ठीक है। अब इन दोनों से जो काम होना है वो यही होगा, क्योंकि थ्री डी pyramid हम क्रिएट करने जा रहे हैं तो ये दोनों ऑप्शन ही यूज़ करने वाले हैं हम बहुत ज़्यादा। तो थ्री डी रोटेशन में आप रोटेट करना है हमें इसको, तो हमें इसका पर्सपेक्टिव व्यू चाहिए। तो ये पैरेलल व्यू है, ये पर्सपेक्टिव है, तो इस वाले केस के लिए ये ऑब्लिक है, लेकिन मुझे ये पर्सपेक्टिव, तो पर्सपेक्टिव सेक्शन में आके यहाँ पर मुझे ये वाला रिलैक्स पर्सपेक्टिव ऑप्शन चूज़ करना होगा, ठीक है। मैं इस पर भी क्लिक करता हूँ। जैसे आपने रिलैक्स पर्सपेक्टिव किया, ये आपको एक थ्री डी व्यू देगा। इसने इसके अंदर जेड एक्सिस और ऐड कर दी है। अभी तक ये एक्स और वाई में था, जो कि एक स्क्वायर क्रिएट हो रहा था, right. Next step, next step हमारा क्या होगा, क्योंकि ये देख रहे हैं आप, एक pyramid का एक पार्ट है, फिर उसके ऊपर दूसरा पार्ट है, फिर तीसरा, फिर चौथा। तो क्या है, ये पार्ट डिस्टेंस, इसको कह सकते हैं रेफरेंस लाइन से ऊपर जा रहा है, कुछ डिस्टेंस मीटर में, सेंटीमीटर में, कुछ में भी ये फर्स्ट ब्लॉक ऊपर गया, सेक-, थर्ड सेकंड ब्लॉक और ऊपर गया, थर्ड और ऊपर गया, ठीक है। तो ये एक डिस्टेंस ऐड हो रहा है, इसको समझने के लिए इस तरीके से समझिए, डिस्टेंस ऐड हो रहा है। तो वही करने वाले हैं अब हम, अब हम डिस्टेंस ऐड करने वाले हैं, ठीक है। ये मेरा फर्स्ट वाला है, ये मैंने फर्स्ट सेलेक्ट किया है। अब यहाँ पर मेक श्योर कर लेना, क्योंकि आप ग्रुपिंग में हैं, आप जब फर्स्ट क्लिक करेंगे तो आपका ग्रुप वाला सर्कल, ग्रुप वाला जो भी आपका स्क्वायर में जैसे भी है वो रेफरेंस लाइन दिखा रहा है चारों ओर ग्रुप वाली। अब आप जब सेकंड क्लिक करेंगे, ठीक है, तो उसको आपको इस पर क्लिक करना है, इस वाले पे। अगर मैं पहले इसको करना चाहता हूँ, डिस्टेंस इसका थोड़ा सा बढ़ाना चाहता हूँ उस केस में, ठीक है। अभी मेरी कैलकुलेशन क्या है कि मैं डिस्टेंस अपना जो भी रेफरेंस लाइन है, यहाँ पर नीचे बेस लाइन है, उससे मैं फिफ्टी, फिफ्टी का डिस्टेंस मैं ऊपर उठाऊंगा, ठीक है। तो फिफ्टी वाला फर्स्ट के लिए उठाऊंगा, फिर फिफ्टी वाला इस-, इसके लिए उठाऊंगा, यानी हंड्रेड हो जाएगा, फिफ्टी प्लस फिफ्टी और फिर ये वन फिफ्टी हो जाएगा। अभी के हिसाब से, कैलकुलेशन के हिसाब से मैं ये कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं सबसे पहले ऊपर वाले को उठा लेता हूँ जो आपको क्लियरली विजिबल होगा, ठीक है। इसको मैं 150 उठा लेता हूँ, इसको 150, इसको 100 और इसको 50 बेस, बेस लाइन से। वो कैसे करते हैं वो देखते हैं। शेप इफेक्ट, वापस इस पर इफेक्ट ऑप्शन में आएंगे आप लोग और यहाँ पर एक ऑप्शन है देखो, डिस्टेंस फ्रॉम ग्राउंड, यही वर्क करेगा इसके अंदर, जैसे मैंने आपको कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग बताया। ये हार्ड एंड फास्ट कैलकुलेशन नहीं है, आप अपने अकॉर्डिंग प्ले भी कर सकते हैं, देख सकते हैं। मैंने जस्ट इवन, इवन डिस्टेंस रखने के लिए ये सब करा है, 50 प्लस 50 प्लस 50, ताकि इवन इवन डिस्ट्रीब्यूशन रहे, मतलब जो भी डिस्टेंस में है और मेंटेन रहे, कोई सिंक्रोनाइजेशन रहे। तो इसको 150, देखिए मेरा ये वाला रेक्टेंगल 150 डिस्टेंस पे बेस से आ चुका है। अब इसके ऊपर वाला यहाँ पर 150 में से कर, कर चुके हैं हम, अब 100 ये भी उठ गया ऊपर, 100 के बाद वन, ओ सॉरी 50 खाली, ये भी अपने पोजीशन पे आ गया है, ठीक है। अभी खाली स्क्वायर्स हैं, ठीक है, ऐसे समझिए टू डी स्क्वायर्स हैं, बस मैंने उन्हें एक जेड एक्सिस दे दिया, उसको पर्सपेक्टिव दे दिया जिसको आपको लग रहा है कि आप ऊपर से देख रहे हैं, बट है तो अभी भी ये टू डी ही। अभी इसमें जेड एक्सिस ऐड करने के लिए कुछ इसमें एक डायमेंशन, इसकी सॉरी डायमेंशन चाहिए। डायमेंशन क्या चाहिए, जैसे अभी हाइट है, इसकी विड्थ है, लेकिन इसकी जिसको कहते हैं थिकनेस, थिकनेस नहीं है। वो थ्री डी ऑप्शन में हमें प्रोवाइड होता है Powerpoint में बेवल के नाम से, ठीक है। अगर आप थ्री डी फॉर्मेट में जाएंगे तो यहाँ पर देखिए टॉप बेवल, ये वाला पोर्शन, तो बेवल क्या करता है, टॉप पार्ट से एजेस को निकालेगा उसके अंदर से, ठीक है। ये जेड एक्सिस बनाएगा, उसकी थिकनेस बनाएगा, ठीक है। तो मैं बेवल सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर आके ये वाला बेवल जो है एंगल बेवल, ये मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। सॉरी सॉरी सॉरी, मुझे सब पे करना है, एक्चुअली मेरा ये बीच वाला सिलेक्टेड था, ये देखिए मुझे पूरे ग्रुप पे करना है बेवल, क्योंकि सबके लिए बेवल लेना चाहिए, राइट। ये अब मेरे पास थिकनेस आ चुकी है, चूँकि जेड एक्सिस भी आ गई है, एक्स वाई जेड। अब ये थ्री डी बन चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इसके कुछ पैरामीटर्स हैं। पहला पैरामीटर है हाइट का, ठीक है। अब देखिए मैंने 50 का डिस्टेंस रखा था, तो यहाँ कैलकुलेशन है, आप हार्ड एंड फास्ट नहीं कि 50 रखेंगे, बट मैं उसके अकॉर्डिंग कैलकुलेशन बता रहा हूँ। अगर 50 है तो यहाँ पर आप 44 के आसपास रख सकते हैं, 45 के आसपास रखते हैं, ठीक है। 50 से थोड़ा सा नीचे 6 पॉइंट, 7 पॉइंट, 8 पॉइंट चल जाएगा, कोई इशू नहीं है। तो यहाँ मैंने 44 रखा, ये देखिए, राइट। उसके बाद में अब मेरे को विड्थ रखनी है, ठीक है। विड्थ का भी इतना कुछ नहीं है, 26, 36 के आसपास थोड़ा सा प्ले करेंगे तो देखिए मैंने 26 रखा तो इस तरीके से आ रहा है, 36 रखा इस तरीके से सही है, 46, अब ये दिख रहा है, हाँ ये एक pyramid है, ठीक है। तो कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, बट आप ट्राई कीजिएगा, जैसे आपने 50 डाला तो 50 के नीचे ही थोड़ा सा इनको कंट्रोल कीजिएगा।
ओके, अभी मेरे को एक थ्री डी व्यू मिल चुका है। अब बस मुझे इसे रोटेट करना है, क्योंकि आप अगर मेरे फाइनल रिजल्ट में देखेंगे तो ये रोटेटेड है, ये एक्चुअल में ऊपर वाला व्यू नहीं है, ये साइड व्यू है। अभी मुझे ये साइड व्यू चाहिए, ये वाला, तो इसको मैं रोटेट करना पड़ेगा, ठीक है ना। कॉन्सेप्ट यही है। इफेक्ट में जाएंगे आप, आप यहाँ पर रोटेशन भी आपको मिलेगा, ठीक है। ये रहा three D rotation. Three D rotation में देखिए एक्स एक्सिस रोटेशन है, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस। यहाँ पर आपको थोड़ा सा प्ले करना पड़ेगा। देखिए मैं एक्स को रोटेट करता हूँ तो मेरा इस तरीके से आएगा, ठीक है। जेड को रोटेट करता हूँ इस तरीके से आएगा, ठीक है। वाई में इस तरीके से थोड़ा सा और ऊपर दिखेगा ये, राइट। ये देखिए पूरे को सिलेक्ट किया मैंने, लाइन में जाके नो लाइन करूँगा, कोई भी लाइनिंग नहीं चाहिए मुझे, ठीक है। अब नीचे वाले में जैसे मुझे कोई भी कलर, कलर स्कीम मैंने पहले से ही कॉपी कर रखी है, तो जस्ट मैं इमेज से ही कलर यहाँ पर फिल कर लेता हूँ, ठीक है। अभी देखिए थोड़ा सा इसमें मुझको इसके एंगल्स में थोड़ा सा वो लग रहा है पर्सपेक्टिव में, तो एक्चुअली थोड़ा सा डिस्टेंस कम है। जो यहाँ से मैंने लिया है ना 50 का, वो 50 का थोड़ा सा डिस्टेंस मुझे कम लग रहा है। अगर मैं मान लो मैं पहले वाले को एट्टी, एट्टी नहीं 100, पहले वाले को मैं 100 कर दूँ, फिर दूसरे वाला 200, फिर 300, ट्राई करते हैं इसको, ठीक है। टॉप पार्ट को 300 करते हैं, राइट। सेकंड वाले को 200 करते हैं, थर्ड वाले को 100 करते हैं। देखिए ये आपको प्ले करना पड़ेगा, प्ले किए बिना इस तरीके से कोई हार्ड एंड फास्ट इसमें आर्ग्यूमेंट नहीं है कि इतनी हाइट डाल दी, इतनी विड्थ डाल दी और आपका क्रिएट हो गया, ऐसा कुछ नहीं है, प्रैक्टिस के ऊपर है। मैं जैसे, लेकिन हाँ कुछ पॉइंट्स मैं आपको क्लियर करूँ, जैसे 100 मैंने रखा है तो 100 के पास में ही मुझे हाइट रखनी है इसकी, अराउंड 94, it's good, और you can say 90, it's also good, okay. अब यहाँ पर विड्थ, विड्थ से आप खेल सकते हैं, थोड़ा सा विड्थ चेंज करके देखते हैं, 56, हम्म।
It looks good right now, for me it looks good. ठीक है, ये आपका pyramid क्रिएटेड है। अभी कलर फिल करना है आपको, जस्ट मैं आई ड्रॉपर ले रहा हूँ यहाँ से, मैंने अपने क्यूएटी में ऐड कर रखा है। आप यहाँ से भी जाकर कलर फिल में आई ड्रॉपर ले सकते हैं। ठीक है, मैं आई ड्रॉपर से इसको कलर कर देता हूँ। सेकंड मैंने इसको कलर किया, थर्ड मैंने इसको कलर किया, एंड फोर्थ एंड लास्ट मैंने इसको कलर किया या फिर इसको कलर किया। ठीक है, देखिए थ्री डी pyramid आपका रेडी है। इसके अंदर एक चीज़ और समझने की है जो मैंने ऑप्शन छोड़ दिया यहाँ पर, ज़्यादा वो एक्चुअल में इससे रिलेट नहीं करता, बट वो ऑप्शन बहुत अच्छा है, आपको थोड़ा सा उसके से भी प्ले करना है। जैसे मटेरियल्स वगैरह है, इसमें आप देखेंगे ना मटेरियल्स वगैरह है, इसकी लाइटनिंग इफेक्ट अलग होती है, स्पेशल इफेक्ट होते हैं। तो मैं इसके जैसे सॉफ्ट रखा, देखो इसमें चेंजेस हुआ उस टाइम पे। मैं कंट्रोल जेड करके दोबारा से आपको अंडू करके दिखाता हूँ। ठीक है, ये देखिए आप मटेरियल में जाएंगे, सॉफ्ट करेंगे, देखिए लाइटनिंग कितनी सॉफ्ट आई है यहाँ पर। ठीक है, सॉरी मटेरियल में जाके हमने प्लास्टिक किया था, उसके बाद लाइटिंग में जाके हम इसको सॉफ्ट लाइटिंग कर देंगे तो इस तरीके से आएगा। बट मुझे पहले वाला ज़्यादा अच्छा लग रहा था, इस तरीके से। ठीक है, तो वही है, एक्सपेरिमेंट करते रहिए, कुछ ना कुछ नया दिखेगा एक्सपेरिमेंट करने में। अच्छा, अब कई लोग सोचते हैं, एडिशनल चीज़ और बताता हूँ इसके अंदर मैं आपको, जैसे कुछ भी डमी टेक्स्ट ले लीजिए, presentation Concepts, ठीक है, ये मेरे चैनल का नाम भी है, प्रमोशन कर रहा हूँ अभी मैं अपने चैनल की। थोड़ा सा बड़ा करा इसको मैंने टेक्स्ट को। अब आप सोचेंगे इसको रोटेट कर दूं मैं, इस तरीके से लगा दूं, नहीं, इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं लगे, अच्छे लगे, क्योंकि टू डी में है। अगेन आपको थ्री डी के लिए थ्री डी पर्सपेक्टिव में ही जाना पड़ेगा, जैसा कि हमने फर्स्ट टाइम इस स्क्वायर को क्रिएट करने के बाद किया था। फिर से हम इफेक्ट ऑप्शन में जाएंगे, ठीक है, हमारे पास थ्री डी रोटेशन है, इसमें आया मैं, यहाँ पर्सपेक्टिव आप ले सकते हैं, पर्सपेक्टिव अबव कर सकते हैं, ये भी वर्क कर सकता है और रिलैक्स भी वर्क कर जाएगा। तो एक दो बार करके देखते हैं, रिलैक्स में ये है आपका, ठीक है, पर्सपेक्टिव रिलैक्स्ड, ये अपने आप ही थोड़ा सा वैसा हो गया है। अब आप इसको सेट कर लीजिए। अब एक्चुअल में लगेगा कि हाँ उसी के ऊपर है कोई और नहीं लगेगा। इसको वाइट कर रहा हूँ मैं इस तरीके से, ठीक है।
अब देखिए ये टू डी में इस तरीके से था, लेकिन पर्सपेक्टिव इसका चेंज हो चुका है। मैं इसकी कॉपी और बना रहा हूँ जस्ट ये चेक करने के लिए दूसरा पर्सपेक्टिव आपका कैसे तरीके से काम करेगा। अगर मैं ये वाला पर्सपेक्टिव करता हूँ, पर्सपेक्टिव अबव वाला, ये मुझे इतना अच्छे तरीके से नहीं लग रहा काम कर रहा है, पर चल सकता है। छोटा थोड़ा सा साइज छोटा करके करेंगे तो ठीक है। तो ये भी अच्छा लग रहा है। तो आपको ऐसे ही कुछ हिट एंड ट्रायल मेथड करने पड़ेंगे। तो ये तो पूरा मैंने कॉन्सेप्ट बता दिया आपको थ्री डी का कि आप थ्री डी pyramid को कैसे क्रिएट करेंगे। हाँ, लास्ट, लास्ट ट्रिक जो मैंने आपको बो-, बोली थी कि इसको मैं बताऊंगा कि आपको कैसे वन, चेंज कर सकते हैं कोन में। इस पूरे डायग्राम को कोन में चेंज करने के लिए सिर्फ आप उस पर क्लिक करेंगे, शेप फॉर्मेट में जाएंगे, एडिट शेप में जाएंगे, चेंज शेप में जाएंगे, उसके बाद बेसिक शेप ओवल सर्कल वाली जो होती है वो सिंपल क्लिक कर दीजिए। देखिए डायरेक्ट क्लिक कोई ज़रूरत नहीं है कोन बनाने की भी, कोन भी बन गया इससे। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching my video. अगली वीडियो में मिलते हैं।